पैदल राहगीरों को चाकू की नोक पर लूटने की फिराक में पाक के कोने में बैठे एक व्यक्ति को उसकी सस्पिशन एक्टिविटी को देखते हुए थाना बदरपूर के पेट्रोलिंग स्टाफ ने गिरफतार किया है तलाशी लेने पर उसके पास से एक बतंदार चाकू भी बरामद हुआ है आरोपी की पहचान बदरपूर मोहन बाबा नगर निवासी आशु खान के रूप में हुई है बदरपूर थाना प्रभारी विजयपाल दहिया अपने स्टाफ को बदरपूर थाना क्षेत्र में खुफिया जानकारी विक्सित करने और क्षेत्र में घूमने वाले क्रिमिनल्स के साथ साथ suspicious strangers के बारे में information एकत्र करने और दिल्ली पुलिस की टर्बुक के माध्यम से suspicious persons को verifying करने के लिए regularly motivated and briefed करते रहते हैं साथ ही बदरपुर पुलिस स्टाफ को इलाके में civil कपडों में गश्ट करने और जेल से जमानत पर रहा होने के बाद बारदातों को अंजाम देने वाले suspicious criminals पर नजर रखने के लिए बोला गया है दक्षिन पूर्व जिला DCPRP मीना ने बताया कि दिनाग 24 अगस्त 2021 को बदरपुर थाना स्टाफ सिपाही राजेंद्र और सिपाही सोविंदर अपनी अपनी बीट क्षेत्र में गश्ट कर रहे थे पेट्रोलिंग के दोरान वे खाटू शाम पाक, बदरपुर, दिल्ली के पास पहुँचे टीम ने पाक के कोने में बैठे एक व्यक्ति को देखा, जो पुलिस पार्टी को देखकर चोरी छिपे चलने लगा शक होने पर टीम ने पीछा किया और कुछ देर पीछा करने के बाद उसे काबू कर लिया सरसरी तलाशी लेने पर उसके पास एक बतंदार चाकू पाया गया टीम ने थाना बदरपूर के ड्यूटी ओफिसर को इनफॉर्म किया और डेप्यूटेड आयो स्पॉर्ट पर पहुँचे गिरफतार बदमाश की पहचान 22 वर्षिय मोहन बाबानगर बदरपूर निवासी आशू खान पुत्र इकबाल के रूप में हुई थाना बदरपूर पुलिस ने बदमाश के खिलाफ एफायार संख्या 483 वटा 21 धारा 25 वटा 69 आम्स एक्ट के तहत मामला दर्ज कर लिया है आरोपी से एक बतंदार चाकू बरामद किया गया है इंटेरिगेशन के दोरान आरोपी आशू ने बताया कि वो सोसाइटी के बुरे तत्वों की संगती में रहकर शराब और ड्रग्स का सेवन करने लगा है इसके बाद उसने अपनी आजीविका कमाने के लिए खुद को काम खोजने में असमर्थ पाया इसलिए उसने शराब और धूमरपान की अपनी लट को पूरा करने के लिए क्राइम करना शुरू कर दिया 24 अगस्त 2021 को वो पैदल राहगीरों को चाकू की नोक पर लुटने की फिराक में पाक में बैठा था लेकिन पुलिस टीम ने उसे पकड़ लिया 22 वर्षी आरोपी आशु खान पुत्रिगबाल मोहन बाबा नगर बदरपुर दिल्ली का रहने वाला है यह आठवी कक्षा तक पड़ा लिखा है आजीविका कमाने के लिए उसके पास कोई काम नहीं है इसका पहले से कोई आपराधिक पुलिस रिकॉर्ड नहीं मिला है